sharad Purnima पर इस समय पूजा करना होगा विशेष लाभकारी। जाने पूजा शुभ मुहूर्त चंद्रोदय का सही समय। sharad Purnima का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। sharad Purnima का व्रत करने से व्यक्ति को माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु की भी कृपा मिलती है। इस दिन माता लक्ष्मी धरती पर वास करती हैं। इस बार पूर्णिमा तिथि दो दिन रहने वाली है। दरअसल तिथि के घटने और बढ़ने के कारण ऐसा हुआ है। हालांकि पूर्णिमा का व्रत और स्नान दान 17 अक्टूबर को किया जाएगा। आइए जानते हैं आज sharad Purnima की रात पूजा के लिए सबसे शुभ मुहूर्त कितने बजे से है। साथ ही जाने पूजन विधि और चंद्रोदय का समय। sharad Purnima पूजन का शुभ मुहूर्त। बता दें कि sharad Purnima के दिन चंद्रमा सबसे शक्तिशाली प्रभाव में होते हैं। इस दिन चंद्रमा अपनी पूरी सोलह कलाओं से पूर्ण होते हैं। चंद्रमा की कलाओं से अमृत निकलता है, यानी इस दिन चंद्रमा से अमृत की बरसात होती है। पूर्णिमा तिथि का आरंभ आज रात में यानी 16 अक्टूबर को आठ बजकर इकतालीस मिनट पर हो रहा है। शास्त्रों के अनुसार पूर्णिमा तिथि जिस दिन रात के समय होती है उसी दिन व्रत करना चाहिए। इसलिए आज रात में आठ बजकर इकतालीस मिनट के बाद ही पूर्णिमा तिथि का पूजन करना उत्तम रहेगा। sharad Purnima निशितकाल पूजा का मुहूर्त। sharad Purnima की रात को सिद्धि की रात कहा जाता है, इसलिए 16 और 17 अक्टूबर दोनों ही तारीख को रात के समय तंत्र मंत्र की साधना के लिए निशीतकाल में पूजा करना सबसे उत्तम रहेगा। निशितकाल का समय रात में ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से मध्यरात्रि बारह बजकर बत्तीस मिनट तक। इस समय में sharad Purnima की विशेष पूजा अर्चना की जा सकती है। sharad Purnima चंद्रोदय का समय। sharad Purnima यानी आज शाम में पाँच बजकर पाँच मिनट पर चंद्रोदय हो जाएगा, लेकिन चंद्रमा को अर्घ्य देने का समय रात में छह बजे के बाद किसी भी समय कर सकते हैं। माता लक्ष्मी इंद्रदेव के साथ धरती पर करती है भ्रमण। sharad Purnima की रात बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन माता लक्ष्मी का प्राकट्य के साथ साथ माता लक्ष्मी इस दिन धरती पर भ्रमण करती हैं। उनके साथ ऐरावत हाथी पर इंद्रदेव भी भ्रमण करते हैं। पुराण के वर्णन के अनुसार मां लक्ष्मी इंद्रदेव से पूछती हैं कि कोजागरा यानी कौन कौन जाग रहा है। इसलिए इस दिन माता लक्ष्मी का पूजन करने के साथ ही आपको घी का दीपक रात भर अपने घर में जलाकर रखने चाहिए। ये दीपक पूरा रात जलना चाहिए।